हालो अब्रीबन अगीन वालकॉम बैक तो माई चैनल आयव वन क्वेस्टिन जिसमें हम लास्ट प्रे पास्टे और फिशर मैथर के ठ्रू क्वांटिटी इंडेक्स संबर काल्कुलेट करेंगे तो इस क्वेस्टिन में हमारे पास कॉमेडिटी दी है A, B, C, D, E और इस कॉमेडिटी में 2010 का आपके पास प्राइज दिया है और क्वांटिटी दी है 2011 का भी प्राइज दिया है और क्वांटिटी दी है तो प्राइज आपके पास 4, 6, 10, 3, 5, क्वांटिटी है 10, 8, 5, 12, 7, 2011 का प्राइज है 5, 7, 12, 4, 5 इसमें है 12, 10, 4, 4, 8 अब देखो हमारे पास क्वेस्टिन में हमें बोला है कि आपको दूसरा पास्टिएस मेथर कालकुलेट करना है और तीस्टा फिशर मेथर कालकुलेट करना है तो इसी क्वेस्टिन को मैं अठाऊंगी अब हमारे पास जो लास्टिएस मेथर का फामूला है Q1 upon Q0 multiplied by P0 and P0 इसमें हैं सिग्मा Q1 P1 upon सिग्मा Q0 P1 ठीक है तो हमारे पास तो पहले Q1 P0 Q0 P0 Q1 P1 Q0 P1 की value निकालने हैं हमने अब आपके पास question में आप देखेंगे Q1 आपके पास Q1 कितना है 12 है तो आप क्या करोगे Q1 को P0 के साथ multiply कर दोगे यानि कि 12 multiply by 4 आपके पास आ गया 48 10 multiply 660 next 40 12 आट मेच चालिस तो सिग्मा Q1 P0 की value कितनी आ जाएगी 48 प्लस 60 प्लस 40 प्लस 12 प्लस 40 आपके पास 200 value आ जाएगी next one है Q0 Q0 तो यह 10 multiply by 4 6 multiply by 8 10 multiply by 5 5 multiply by 3 and 5 multiply by 7 तो हम इसकी value निकालेंगे Q0 P0 इकल टू कितना आएगा तो आपके पास 40 प्लस 48 प्लस 50 प्लस 36 प्लस 35 इकल टू 209 उसे तरह दो हम अहीं उसे कारब कार तो हएगी 5 multiply by 12 7 multiply by 10 12 multiply by 4 4 4s are 16 8 5s are 40 Sigma Q1 P1 की value हम निकालेंगे 60 plus 70 plus 48 plus 16 plus 40 यहनि कि आपके पास 234 आएगी नेक्स्ट है Q0 and P1 ठीक है 10 multiply by 5 50 8 multiply by 7 56 5 multiply by 12 60 12 multiply by 4 48 7 multiply by 5 35 तो Sigma Q0 P1 की value हम निकालेंगे 50 plus 60 50 plus 56 plus 48 plus 35 249 अभी इसी question में हम last parameter का formula लगाएंगे last parameter का Sigma Q1 P0 upon Sigma Q0 P0 multiply by 100 तो Sigma Q1 P0 कितना है 200 divided by Sigma Q0 P0 209 multiply by 100 हम calculate करेंगे तो यह आजाएगा आपके पास 95.70 उसी तरह next आपके पास पास्ट्री मैतर है पास्ट्री मैतर का formula है Sigma Q1 P1 upon Sigma Q0 P1 multiply by 100 यानि कि Sigma Q1 P1 है 234 divided by Q0 P1 249 multiply by 100 तो आपके पास 234 multiply by 100 divided by 249 यानि कि 93.78 इसके बाद आपका Fischer मैतर है Fischer मैतर का Geometrics mean of last pay and past share यानि कि 95.70 multiply 93.78 का Geometric mean calculate करना है तो इसको आप 95.70 इसका जब Geometric mean रिकारेंगे 94.83 next हम एक और question लेते है question number 2 जिसमें बोला है कि आपको Fischer मैतर कालकुलेट करना है इसमें हम देखेंगे आपके पास A, V, C प्राइस दिया है 2010 और 2011 का प्राइस और आपके पास quantity दी है इसमें भी price and quantity दी है प्राइस दिया है 5 और आपके पास quantity दी हुई है 10, 6, 3 और प्राइस यह है 4, 7, 5 इसमें हैं आपके पास 12, 7 and 4 अब इसके थुरू हमें Fischer मैतर कालकुलेट करना है तो हमारे पास देखेंगे यह value जो है तो हमारे पास देखेंगे आपको Q1, P0 Q0, P0 Q1, P1 Q0, P1 अब Q1 आपके पास यहां है आपके पास P0 यहां है 12, 56 and 6, 4 24 Q0, P0 आपके पास 50, 48, 18 आजाएंगे Q1, आपके पास P1 है तो यह आजाएगा 48, 49 20 and Q0, P1 आजाएगा अब Q0, P1 यह है 40 45 तो सिगमा Q1, P0 आजाएगा आजाएगा आपके पास 60 प्लस 56 प्लस 24 बन फोर्टी सिगमा Q0, P0 आजाएगा 50 प्लस 48 प्लस 18 बन हंडर्ड शिक्स्टीन सिगमा Q1, P1 आजाएगा 48 प्लस 49 प्लस 20 बन हंडर्ड सैवन और सिगमा Q0, P1 आजाएगा 40 प्लस 48 प्लस 15 बन हंडर्ड थी हम निकालेंगे सबसे पहले लास्ट्रेस मैठब सिगमा Q1, P0 दिबाइड पाइगा 40 इडर्ड वाइड आजाएगा 120 प्लस 208 लास्ट सैवनिके बाद आपने पाश्य method को calculate करना है उसका formula है sigma q1 p1 upon sigma q0 p1 multiply by 100 यानि कि 170 divided by 1 3 multiply by 100 तो आपके पास 117 multiply by 100 divided by 103 आजाएगा तो वन 13.59 और फिशल method जो है वो आएगा geometric mean लास्ट में multiply पास्ट यानि कि 120.68 multiply by 113.59 तो हम इसको multiply करतेंगे और इसका geometric mean निकलेगा 117.08 ओके जो हैcs आप प्र 상pelे पर तो हैं आपिए जो हैं, पर छो हैं, आप में रख+.